Hello students, welcome to Target for IQ. आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। My self Ravindra Kumar. तो स्टूडेंट्स, हम काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन कर रहे थे करंट अफेयर के, और बीच में थोड़ा तबीयत ख़राब हो गया था, इसलिए आपके वीडियो नहीं आ पाए थे। अब लगभग कोशिश करेंगे रेगुलर वीडियो आए, और एक बार जो भी नए व्यूअर्स हैं वो सभी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और प्रेस the bell icon, ताकि नई वीडियो की कोई भी अपडेशन आपसे छूटने ना पाए। तो मई पार्ट, may month के हमने फर्स्ट पार्ट की करंट अफेयर की थी और ये सेकंड पार्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो पहला क्वेश्चन आपका, कोविड नाइन्टीन के लिए रैपिड परीक्षण शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन है? मोस्ट इम्पोर्टेंट है या कौन सा है, कौन बना है? तो कोविड नाइन्टीन के चलते रैपिड परीक्षण से मतलब होता है बहुत ही तेज़ी से टेस्ट होता है, ऐसी अलग से किट होती है इसकी। तो इसमें पहला जो स्थान प्राप्त हुआ है वो राजस्थान को हुआ है, ठीक है, राजस्थान को, और अब और भी राज्यों ने ये अपनाया है। तो राजस्थान इसमें फर्स्ट है फ़िलहाल तो, ठीक है। और राजस्थान के सीएम की बात करें तो अशोक गहलोत हैं और राजस्थान की राजधानी जयपुर। इतना आप इस क्वेश्चन से याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो है, 2020 में किस देश ने नाबालिगों के लिए मौत की सज़ा के प्रावधान को समाप्त कर दिया है? मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ऐसे प्रावधान था कुछ जो काफ़ी समय से, काफ़ी लॉन्ग पीरियड से चला आ रहा था। नाबालिग जो होते हैं एटी, हमारे यहाँ जैसे अट्ठारह साल से ऊपर का बालिग हो जाता है, इसी तरीके से वहाँ पर भी कुछ एज डिसीजन होगा जो बालिग और नाबालिग की कैटेगरी में डिवाइड करता होगा, ठीक है। तो वहाँ पर नाबालिगों की जो मौत की सज़ा है उसको समाप्त कर दिया है, तो वो है सऊदी अरब। सऊदी अरब को याद रखिएगा आप, सऊदी अरब की राजधानी रियाद है और सऊदी अरब के जो किंग हैं प्रिंस मोहम्मद सलमान हैं, ठीक है। एक तरीके से जो राजशाही शासन होता है वो वहाँ पर अभी भी देखने को मिलता है। तो आप इतना इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, दो हज़ार बीस को पेट्रोलियम उत्पादों, पेट्रोल और डीजल पर कोविड नाइन्टीन उपकर लगाने वाला देश का पहला राज्य कौन है? मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो ये है नागालैंड। मीन्स उपकर मीन्स अदर टैक्स, एक तो टैक्स होता है जनरली, एक अलग से उपकर, कर के ऊपर कर भी कह सकते हैं आप इसको, टैक्स ऑन टैक्स, ठीक है। तो ये है नागालैंड। और नागालैंड की बात करते हैं तो नागालैंड के सीएम जो हैं वो नेफिया रियो हैं, ठीक है, नेफ्यू रियो, नेफ्यू रियो हैं नागालैंड के सीएम। और जो नागालैंड की राजधानी है वो आपकी कोहिमा, ठीक है। नागालैंड की राजधानी क्या है? कोहिमा। तो फिलहाल तो आप ये याद रखिएगा कि पेट्रोलियम उत्पादों पर उपकर लगाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? नागालैंड। इतना इस क्वेश्चन से आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, हाल ही में किसने स्वास्थ्य कर्मियों को सम्मानित करने के लिए hash tag we will win अभियान शुरू किया है? ये we will win अभियान मतलब हम जीतेंगे, ये अभियान किसने शुरू किया है? तो ये शुरू किया है फीफा ने, ठीक है। फीफा टर्म आ चुकी है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
फीफा फीफा की फुल फॉर्म आपको याद रखनी है Federation International de Football Association, Federation International de Football Association. FIFA की बात करें तो फीफा की स्थापना 21 मई 1904 को हुई थी, ठीक है, 21 मई 1904 और इसका हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्ज़रलैंड है, ज्यूरिख स्विट्ज़रलैंड। और इसके जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो गियानी इंटेन इन्फेंटिनो हैं, गियानी इन्फेंटिनो, ठीक है। इतना आप इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में वर्ल्ड ट्यूना डे कब मनाया गया है? वर्ल्ड ट्यूना डे, ये ट्यूना क्या है? बहुत ही आ, मतलब सुंदर सी मछली है और जिसके शिकार वगैरह पर भी काफ़ी रोक है और ये विलुप्त प्रजाति की श्रेणी में भी आती है, बहुत कम है, ठीक है। तो ये वर्ल्ड ट्यूना डे इसी को देखते हुए घोषित किया गया है। तो ये मनाया जाता है आपका दो मई को, ठीक है, दो मई को मनाया जाता है वर्ल्ड ट्यूना डे। इसको ये भी याद रखिएगा कि ये घोषित किसने किया वर्ल्ड ट्यूना डे, तो यूएन ने, यूएन ने इसको घोषित किया था, ठीक है। ये फाइव क्वेश्चन हो चुके हैं आपके। छठा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट, हाल ही में ओपन बजट सर्वेक्षण में बजट पारदर्शिता और जवाबदेही के मामले में शीर्ष स्थान पर रहा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो ये रहा है न्यूजीलैंड, ठीक है। न्यूजीलैंड जो है बजट पारदर्शिता मीन्स बजट ट्रांसपेरेंसी और जवाबदेही में शीर्ष पर रहा है। न्यूजीलैंड की राजधानी आप याद रखिएगा वेलिंगटन है और पीएम जेसिंडा अर्डर्न है, ठीक है, जेसिंडा अर्डर्न। तो इतना इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में क्रिकेट टीम आईसीसी यानी कि international cricket council test ranking में शीर्ष पर ऑस्ट्रेलिया का स्थान है, इसमें भारत का स्थान क्या है? मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो भारत का स्थान है इसमें थर्ड, जबकि सेकंड किसका है? न्यूजीलैंड का। तो थर्ड स्थान है आईसीसी की टेस्ट रैंकिंग में भारत का कौन सा स्थान है? तीसरा। इतना आप इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में professor B B Lal India recovered नामक ई बुक किसने लॉन्च की है? Professor B B Lal India recovered नामक पुस्तक जो है, ये ई बुक है, ये किसने लॉन्च की है? तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये की है प्रहलाद सिंह पटेल, ठीक है, प्रहलाद सिंह पटेल जो इस समय पद पर हैं, तो ये पर्यटन मंत्रालय के पद पर इस समय हैं। तो प्रहलाद सिंह पटेल को आप याद रखेगा, पर्यटन मंत्रालय से जुड़े हुए हैं, पर्यटन मंत्रालय इनके पास है। तो इन्होंने ही ये लॉन्च की है professor B B Lal India recovered नामक ई बुक, ठीक है। इतना आप इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, हाल ही में एम एस एम ई एमएसएमई मतलब micro small and medium enterprises, micro small and medium enterprises मंत्रालय के सचिव का कार्यभार किसने संभाला है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये है अरविंद कुमार सिंह, ठीक है, अरविंद कुमार सिंह ने पदभार संभाला है। क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में फेड कप हार्ट अवार्ड के लिए किसे नामांकित किया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये भारतीय टेनिस प्लेयर हैं सानिया मिर्जा को, और ये प्रथम महिला, प्रथम भारतीय टेनिस प्लेयर है जिनको ये अवार्ड दिया जाएगा। तो इतना तो आप समझ ही गए होंगे कि टेनिस जो खेलते हैं उनके क्षेत्र में Fed Fed Cup Hart award दिया जाता है। आप इतना इस क्वेश्चन से याद रखेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हाल ही में वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे यानी कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, तो ये कब मनाया गया है? तीन मई, ठीक है, तीन मई को ये मनाया गया है। इतना आप इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, हाल ही में one nation one ration card योजनाओं के तहत कितने राज्यों को जोड़ा गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये पाँच राज्यों को जोड़ा गया है। पाँचों राज्यों के नाम लिख लेगा, यूपी, बिहार, दादर नागर हवेली, पंजाब, दमन दीव। इतना आप इस क्वेश्चन से याद रखिएगा। वैसे आंसर की आपको लास्ट में इसकी ऐड करके ही दी जाएगी। क्वेश्चन नंबर तेरह, हाल ही में चर्चा में आया रोहिणी आयोग किस वर्ग से संबंधित है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रोहिणी आयोग, ठीक है, तो रोहिणी आयोग को आप याद रखिएगा, ये ओबीसी से संबंधित है, अदर बैकवर्ड क्लासेस से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हाल ही में किस राज्य के गौरवशाली इतिहास पर Shivaji in South Block the unwritten history of a proud people नामक पुस्तक लिखी गई है? काफ़ी इंपॉर्टेंट तो नहीं है, थोड़ा लेंथी क्वेश्चन हो जाता है, तो ये हमें लिखना है बस शिवाजी इन साउथ ब्लॉक, इतना आप याद रखिए अगर क्वेश्चन में आता है तो ये महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट होगा। महाराष्ट्र के सीएम आपको पता होना चाहिए उद्धव ठाकरे, और महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई, ठीक है, देश की आर्थिक राजधानी भी कहा जाता है उसको। चौदहवें क्वेश्चन से आप इतना याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में किस राज्य के केसर को जीआई टैग दिया गया है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो जम्मू कश्मीर, ठीक है, जम्मू कश्मीर के केसर को जीआई टैग दिया गया है, मतलब ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, ये पहले ही बताया था। जैसे जो चीज़ जहाँ पर अगर कुछ अलग ऐसी उसमें खासियत होती है प्रोडक्शन में उसके, और वो वहीं पर उगा दी जाए, उससे अलग वो नहीं हो सकती विदाउट परमिशंस, तो उसको वहीं का ज्योग्राफिकल भौगोलिक संकेत दिया जाता है कि ये चीज़ यहीं पर उगाई जाएगी, यहीं से एक्सपोर्ट होगा, ठीक है। और इसका कॉपीराइट, कॉपीराइट तो नहीं कह सकते, लेकिन इसका अलग उत्पादन भी नहीं किया जा सकता, वरना केसेस हो जाता है, ठीक है। तो ये केसर का जीआई टैग जम्मू कश्मीर को मिला है, तो आप इतना इस क्वेश्चन से याद रखिएगा।
बाकी ये आपके आंसर की है, इसमें आप देख सकते हैं सभी आंसर्स दिए हुए हैं और अगली बार से और स्पष्ट तरीके से आपको आंसर की इसके साथ ऐड होकर के मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए, और इसी तरीके से वीडियो को लाइक करते रहें और अपने कमेंट ज़रूर करें और बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम। और हाँ, एक बात और, जो आपके सभी क्वेश्चंस हैं उनको या तो आप पीडीएफ निकलवा लीजिएगा या नोट डाउन करते हुए चलिएगा ताकि रिवीजन करने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।